हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से एक मीटिंग होस्ट कर सकते हैं या आप एक लाइव स्ट्रीम क्रिएट कर सकते हैं StreamYard के through through your phone, through your Android phone. तो सबसे पहले आपको गूगल क्रोम में जाके यहाँ पे आपने सर्च करना है StreamYard. तो सबसे पहले आपके ऊपर ये आ जाएंगी, इसको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस वेबसाइट पे गेट स्टार्टेड, गेट स्टार्टेड के बाद आपने अपना ईमेल एड्रेस देना है और गेट लॉगिन करना है। गेट लॉगिन का मतलब ये है कि यह आपके पास एक कोड भेजेगा आपकी इस ईमेल एड्रेस पे, वो आपने वहाँ पे से कॉपी करके या याद करके या लिख के सिक्स डिजिट का कोड आपने यहाँ पासवर्ड की जगह डालना है। उसके बाद आपकी स्क्रीन कुछ इस तरीके की हो जाएगी। तो आपकी स्क्रीन कुछ इस तरीके की आपको नज़र आएगी। तो इसके बाद आपने क्या करना है, अगर आप देख रहे हैं ऊपर टॉप लेफ़्ट कॉर्नर पे तीन डॉट्स हैं, तीन नुक्ते हैं, आपने उसको क्लिक करना है तो आपकी ये सेटिंग खुल जाएगी। इसके बाद अब अगर नीचे देखें नाइन्थ नंबर ऑप्शन है डेस्कटॉप साइट, नीचे से देखेंगे तो तीसरा नंबर है, आपने उसको क्लिक करना है। तो उसके बाद आपके हो जाएगा कुछ इस तरीके की स्क्रीन। इसमें सबसे पहले आपने डेस्टिनेशन में जाना है, डेस्टिनेशन में ऐड डेस्टिनेशन, तो इसका मतलब ये है कि आपने क्लिक करना है यहाँ पे। यहाँ से आप जिस स्ट्रीम पे आप यानी लाइव जाना चाहते हैं, फेसबुक हो गया, आपका यूट्यूब चैनल है या फेसबुक पेज है, तो आपने वो सिलेक्ट करना है। तो आपने जो ईमेल एड्रेस दी हुई है तो उसके साथ ये अटैच हो जाएगा। तो अगर मेरा ईमेल एड्रेस इस अकाउंट के साथ है तो वो आ जाएगा, उसको मैंने सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट करने के बाद आप ब्रॉडकास्ट में वापस आएंगे तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा create a broadcast. Create a broadcast पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको पूछेगा आप किस चैनल पे जाना चाहते हो। तो यहाँ पे जैसे हमने ऐड किया था जो भी, वो आपके पास शो हो रहा होगा, आपने उसको सिलेक्ट करना है। ऊपर आपने टाइटल देना है जो भी आप जिसके बारे में भी वीडियो बना रहे हैं, और उसकी डिस्क्रिप्शन में आप लिखना चाहते हैं जो भी, तो वो आप लिख लें उस चीज़ के बारे में। और अगर आप अभी लाइव जाना चाहते हैं तो क्रिएट ब्रॉडकास्ट, अगर आप बाद के लिए करना चाहते हैं यानी मैं अभी ऑनलाइन नहीं आना चाहता, दो घंटे बाद आना चाहता हूँ, तो आप शेड्यूल लेटर में जाके यहाँ पे अपना टाइम डेट सेट कर सकते हैं। और अगर मैं चाहता हूँ अभी लाइव जाऊँ तो क्रिएट अ ब्रॉडकास्ट क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली आप देखेंगे तो एक स्ट्रीम क्रिएट हो जाएगी। इस तरीके की आपकी स्क्रीन होना शुरू हो जाएगी। इसके बाद ये आपसे पूछेगा कैमरा हो गया या आपकी या आपका फ़ोन हो गया, जो माइक्रोवेव, ये देखें, ये आपसे पूछेगा अलाउ कैमरा एक्सेस, आप ओके कर देंगे, अलाउ कर देंगे। आपका क्रोम पिक्चर्स अलाउ हो गई। उसके बाद आपसे ये रिकॉर्डिंग ऑडियो के लिए आपके माइक की परमिशन मांगेगा, आप इसको भी अलाउ
करेंगे और आपकी स्क्रीन कुछ इस तरीके की हो जाएगी। और यहाँ पे डिस्प्ले पे आप नाम दे सकते हो, ठीक है, और एंटर अ ब्रॉडकास्ट।
एंटर अ ब्रॉडकास्ट करने के बाद अगर आप देखेंगे तो आपकी स्क्रीन कुछ इस तरीके की हो जाएगी। अब मैं स्टूडियो में आ गया हूँ और इसके बाद आपने क्लिक करना है हाईलाइट, तो देखें मैं स्टेज पे आ गया और उसके साथ आप माइक म्यूट कर सकते हैं। और आप जैसे ही नीचे आएंगे तो आपको नीचे ये कुछ ऑप्शंस नज़र आएंगे कि अनम्यूट माइक, कैम यानी ऑन या ऑफ, ठीक है। और आपको अगर अपने फ़ोन की स्क्रीन शेयर करनी है तो शेयर स्क्रीन है। लास्ट में ऑप्शन है इनवाइट, यानी आप जो भी दोस्तों को अगर इनवाइट करना चाहते हैं लिंक के आपकी स्ट्रीम को ज्वाइन करें तो आप इनवाइट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास ये विंडो पॉपअप हो जाएगी। कॉपी टू क्लिपबोर्ड कॉपी हो गया। उसके बाद आपने जाके अपने फेसबुक पे दोस्तों को मैसेंजर में देनी है वो दे सकते हैं या किसी भी व्हाट्सएप कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये मेरी डिस्क्रिप्शन में हो ताकि दोस्त वहाँ से क्लिक करके ज्वाइन करें, तो उसके लिए आप अगर top left top right corner देखेंगे ऊपर से तो आपको एक एडिट का ऑप्शन नज़र आएगा। आप उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके की खुल जाएगी विंडो। आपने यहाँ पे क्लिक करके अपनी डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर देनी है। तो और करने के बाद आपने सेव चेंजेस दबा देना है, तो वो आपकी अब फेसबुक पे शो होना शुरू हो जाएगी। और इस स्ट्रीम को शुरू करने से पहले, अब लाइव जाने से पहले, अभी मैं लाइव नहीं हूँ, अभी मैं बैक स्टेज पे अपनी सेटिंग कर रहा हूँ। और आप यहाँ से अपने बैनर्स बना सकते हैं, ठीक है, टिकर वगैरह। सिंपल आपने ये प्लस का साइन क्लियर करना है, ए बी सी जो भी आपका है। उसके बाद आप कह रहे हैं ये स्क्रॉल हो तो आपने इस ऑप्शन को टिक करना है और ऐड बैनर कर देना है। तो और इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे तो स्क्रीन पे मेरा ये टिकर चलना शुरू हो गया है, ये देखें।
उसके साथ साथ फिर आपके पास ब्रांड का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आप कलर चेंज कर सकते हो, कोई भी कलर रख सकते हो अपने हिसाब से। और थीम आप रख सकते हो, यानी नाम फुल कलर में हो या हाफ कलर में हो। और आप लोगो वगैरह, ओवरले, स्ट्रीमिंग, ये जो फ्रेम आ जाता है आप देखें तो ये आ जाएगा। अगर आप नहीं शो करना चाहते तो वो ना नहीं आएगा। और लोगो अभी जैसे ये StreamYard का आ रहा है, आप ये भी हटा सकते हैं, यानी अगर आपके पास प्रीमियम अकाउंट है तो। और उसके बाद प्राइवेट चैट है नीचे, ये वो चैट है जो अगर आपके दो दोस्त स्टूडियो में हैं तो वो आपस में ही सिर्फ बात कर सकते हैं। और उसके साथ प्राइवेट चैट के बाद सेटिंग है, सेटिंग में आपकी आ जाती हैं कि कैमरा आपने चेक करना है, ऑडियो वगैरह, ग्रीन स्क्रीन। ग्रीन स्क्रीन में ये है कि आपको यानी प्रीमियम अकाउंट लेना पड़ेगा, उसके बाद ये कर सकते हैं। जब आपकी सेटिंग सब चीज़ें हो जाती हैं तो उसके बाद आप क्या करते हो, गो लाइव आप देख रहे होंगे ब्लू आइकन, इसको क्लिक करेंगे तो आपका वो गो लाइव होना शुरू हो जाएगा और आपके पास ऊपर रेड कलर में लिखा आएगा लाइव। उसके बाद आप बोलेंगे जो भी, वो आपकी लाइव स्ट्रीमिंग शुरू हो जाएगी। तो ये आपका ओवरव्यू था कि how to do a live streaming और host a meeting on StreamYard through your phone. और आपसे गुजारिश की जाती है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत शुक्रिया।